और रविवार को अगर लोटा भरकर शिवु को समर्भीत करा जाता है तो घर में तेज लच्मी प्राप्त हो सोमवार के दिन भगवान संकर को अगर जल चड़ाया जाता है तो हमारे घर में शीतलता का अनुभव होता मंगलवार को अगर संकर के मंदर में जाकर एक लोटा पानी चड़ाया जाता है तो हमारे खारे में उन्नती होती है बुद्वार के दिन अगर संकर पर एक लोटा पानी चड़ाया जाता है तो जिन लड़का जिन लड़कियों का विवा नहीं हो रहा जिन बच्चों का विवा नहीं हो रहा, उन बच्चों के भी विवा हो जाते है मारा, गुरुवार के दिन, अगर शिवजी के मंदर में पानी चड़ाया जाए, जल चड़ाया जाए, तो घर में विद्वत्ता का अनुभाव होता है मारा, बच्चे पड़े में प्रखर होते ह कि शुक्रवार के दिन अगर शंकर को छल चलाई आ जाए तो नाडी का अखन्ड सुबाग्या होता है महाराज शनीवार के दिन अगर शिवक कि अराधना करिंशाय निधर संकर को जल चलाई आ जाए तो जिंदगी में व्लपिखि कि आफ लाख प'T हुआ झाल झाल